दोस्तों आज हमरे पास दो ट्रिमर जिसके बहुत लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे रिव्यू करने के लिए एक है अपना डिजो ट्रिमर कीट जो रिसेंटरी लॉंच हुआ है और एक है अपने पास मी ट्रिमर वांती जो पहले ही लॉंच हो चुगा था दुनों का करेंगे हम डिट्रिल कंपेरेशन और बताएंगे आपको कौन सा ट्रिमर लेना चाहिए नमस्कार दोस्तों हम है आपकी अपने अभी सेख भया ट्रिमर फॉर्मेंट और टिनक पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है अगर हम बिलकोलटी के बाद करेंगे दुनों ट्रिमर का बिलकोलटी एपसलूटली सेम है सेम मैटरिल से ही दुनों ट्रिमर को भनाया गया है इसी के साथ अगर कुछ डिफरेंसेस है तो इनके साइज में आप देख सेते हैं Mi Trimmer 1C थोड़ा छोटे साइज में आता है, थोड़ा पतला दिखता है, जबकि Deezo Trimmer थोड़ा सा मोटा और थोड़ा सा लंबा साइज में आ जाता है. In the same time, Mi Trimmer 1C को आप 0.5 mm से 10 mm के सेटिंग तक ट्रिम कर पाओगे, दुनों ही Trimmer आते हैं ट्रेवल लॉक फीचर के साथ में, अगर आप पाओड़ प्रण को 3 सेकंड तक दबा कर रखते हैं, तो दुनों ही Trimmer में ट्रेवल लॉक मोड एनेवल हो जाता है, और आप देख सकते हैं, दुनों ही Trimmer अभी ओन होने वाला नहीं है, पाओड़ प्रण को 3 सेकंड तक दबा करके रखिए, और आप देखेंगे आपका ट्रेवल लॉक मोड जो है, अनलोक हो जाता है, इसी के साथा दोनों Trimmer में आपको Charging Indicator भी देखने को मिलेगा, बट मज़े की बात यह है, मी टीमर 1C में 3 Indicator देखने को मिलता है, जो आपके बैटरी के हिसाब से glow होता है, मानलो बैटरी अभी 100% चार्ज है, तो 3 गलो होगा, 60% चार्ज होगा तो 2 गलो होगा, इससे मालम चलता है बैटरी एक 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 कितने परसंद तक चार्ज है, जबकि डीजो टीमर में बस एक ही चार्जिंग इंटिकर दिया होगा है, आप एक ज़िक लिए आडर ही लगा पाओगे, आपका बैटरी कप ड्रेन होने वाला है, इसके लिए मी टीमर 1C में आपको मिलता है micro USB चार्जिंग पोर्ट, जबकि डीजो टीमर में को मिलता है type C का चार्जिंग पोर्ट, अगर हम चार्जिंग टाइम के बाद करें, मी टीमर 1C का चार्जिंग टाइम में 2 अवर्स और आपको यहापे 1 अवर का बैटरी बेकप मिलता है, and it can be used only cordless जबकि diesel trimmer के charging time में 3 hours और है पर 4 hours के battery backup मिलता है and it can be used corded and cordless as well दुनोंगी trimmer में मिलते हैं आपको self-sarpening stainless steel blade और जैसे कि आप देख सकता है मी trimmer 1C का blade थोड़ा सा छोटा दीख रहा है as compared to diesel trimmer kit तो अभर अगर हम features की बात करें कहीं ने कहीं आपे clear winner होता है अपना diesel trimmer kit अब तिले बढ़ते हैं आगे आपने बेट को live trimming test करते हैं और जानते हैं performance के मामले में कौन सा trimmer यहाँ पे winner साबित होता है लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने इस पिलिए आप सब याद दिला दू this is not a sponsored video दुनों ही trimmer को हमने बाई किया बस आपको यह बताने के लिए कि आपको कौन सा trimmer लेना चाहिए तो अगर आप हमारे चैनल को support करा चाहते हैं दुनों trimmer का link description पे दिया हुआ है हमारे link से लोगों तो हमें थोड़ी से help होगी और आपको दुनों ही trimmer मिल जागी at the best price अब त्रीले बढ़ते हैं आगे कर दो कि अब देख सकते हैं आप फानली हमने अपनी ब्याट को trim कर लिया है यह व्ला section का में trim किया था diesel trimmer kit से और यह व्ला section का में trim किया था मी trimmer vansi से और भालोल दुनों ही trimmer का performance मुझे काफी हरता एक सही लगा और यह रहा है इसका side by side comparison और आप खुट decide कर सकते हैं आपको कौन सा trimmer का performance बेटर लगाओ फिलाल चलिए बढ़ते हैं आगे और डारेक्टली 0.5 mm के setting में trim करते हैं दुनों ही trimmer से और देखते हैं कौन सा trimmer आपको बेटर क्लिन सेबरी लुक प्रवाइट कर पाता है तो जैसे कि आप देख सकते हैं फाइनली हमने अपके बेट को trim कर लिया है 0.5 mm सेटिंग्स पे यह वाला session को हमें trim किया था अगर आप मुझसे पूछो मुझे दोनों ही trimmer का performance कापी हर्ता सही लागा अगर दोनों में से किसी एक को चुना हुआ कहीं ना कहीं बहुत ही मामुली से स्राइटली मुझे मी ट्रीमर वांसे का performance थोड़ा से बेटर लगा इंदी सेम टाइम अगर आप पूछे-पूछो दुनों ट्रीमर में से आपको कौन सा ट्रीमर बाई करना चाहिए तो बस मैं आपको एक ही चीज़ कहूंगा दुनों ट्रीमर में से जो ट्रीमर सस्ता मिले आप वो ले ले लेना इफ फीचर्स डाजन मेटर टू यू तो बस सही था आज कि इस वीडियो में उम्मीद करता हूं झाल